सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को इस सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके और साथ में इस घंटी को दबा दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो का आप सभी को नोटिफिकेशन मिल सके।
नमस्कार दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि आप अपने Mobile Se अपना यूट्यूब चैनल का logo कैसे बना सकते हैं और लोगो को जो है अपने यूट्यूब चैनल में कैसे सेट किया जाता है। इन दो चीज़ों के बारे में जो है इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, अगर आप सभी को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। कोई भी सवाल है अगर आपके मन में तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मेरे से अगर आपको कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं, कुछ बताना है तो बता सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, अगर आप अपने Mobile Se अपने यूट्यूब चैनल के लिए एक बढ़िया सा लोगो बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले जो है आप सभी को अपने मोबाइल पर एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगा। इस एप्लीकेशन का नाम है C A N V A Canva. इसको जो है आप प्ले स्टोर में जाकर इंस्टॉल कर सकते हैं। प्ले स्टोर में जाने के बाद आप सर्च कर दीजिएगा इसका नाम सी ए एन वी ए और उसके बाद जैसे ही सर्च करेंगे तो इसका लोगो आप ये वाला देख सकते हैं। इसको जो है आप सभी को अपने मोबाइल पर इंस्टॉल कर लेना है। तो चलिए हम इसको इंस्टॉल कर लिए, इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन होने के बाद एप्लीकेशन जो है कुछ इस प्रकार से खुल जाएगा और फिर उसके बाद जो है अगर आप जिससे कंटिन्यू पे क्लिक कर रहे हैं, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप फेसबुक से लॉगिन हो जाएंगे। अगर आप गूगल में क्लिक कर देंगे तो गूगल से हो जाएंगे। चलिए हम गूगल पे ही क्लिक कर देते हैं और क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे जो है लॉगिन हो चुके हैं। ठीक है, तो जैसे ही यहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे आप तो कुछ इस प्रकार से ये एप्लीकेशन ओपन हो जाता है और ओपन होने के बाद थोड़ी सा आपको नीचे आना और यहाँ पे लोगो का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे जैसे ही आप लोगो का ऑप्शन मिलेगा तो इसके बगल में जो है सी ऑल का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आप सभी को बहुत सारे लोगो दिखाई देने लगेंगे और इनमें से आपको जो है अपने मन पसंदीदा जो है लोगो को चुनना है। तो चलिए जो है मैं यहाँ पे यही वाला चुन लेता हूँ और यहाँ पे जो है मैं आप सभी को केवल बताने के लिए, ये वीडियो बनाने के लिए जो ये सब बता रहा हूँ। अगर आपको कोई दूसरा सेलेक्ट करना है तो आप कोई दूसरा भी सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम पहला नंबर वाला ही ले लेते हैं और यहाँ पे जो है थोड़ी सा टाइम लग रहा है तो थोड़ी सा इंतज़ार कर लेते हैं। हाँ, ये जो एकदम फिट चालू हो चुका है। अब जो है दोस्तों यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं ये लोगो बना हुआ है और यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है। तो इसके अगर आप नाम चेंज करना चाहते हैं तो आपको सिंपल जो है उस अक्षर पे क्लिक कर देना है। चलिए जैसे कि मैं यहाँ पे इसको चेंज करना चाहता हूँ तो यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ और क्लिक करने के बाद एक बार और क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ पवन। ठीक है, मैं इंग्लिश में लिख देता हूँ यहाँ पे। ठीक है, और नीचे वाले में अगर आप कुछ लिखना चाहते हैं यहाँ पे नीचे छोटे छोटे अक्षरों में जो लिखा है तो उसको अगर आपको सेलेक्ट करना है तो उसको सेलेक्ट कर सकते हैं और वहाँ पे अगर आप कुछ लिखना चाहते हैं तो वहाँ पे भी कुछ लिख सकते हैं। ठीक है, तो मैंने जो है यहाँ पे एग्जांपल के लिए बारह लिख दिया है।
अब दोस्तों अगर आप इसको ऊपर नीचे करना चाहते हैं तो इसको सिंपल पकड़ के जो है आप ऊपर नीचे कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं। अगर आप इस लोगो को, इस लोगो को जो है, ये वाला जो लोगो है यहाँ पे, इसको अगर आप बड़ा छोटा या इधर उधर खसकाना चाहते हैं तो सिंपल जो है आपको वहाँ पे सेलेक्ट करना है, एक बार क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आप ऊपर नीचे इसको कहीं पे भी रख सकते हैं, ठीक है। तो मैं जो है जहाँ पर था वहीं पास ही इसको यहाँ पे, ये इसको जहाँ पर था वहीं पे रख देता हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद जो है आप अगर इसका कलर चेंज करना चाहते हैं, इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे सिंपल क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। एक बार क्लिक करना है आपको और उसके बाद जैसा कि आप देख रहे हैं ये वाइट कलर का है तो यहाँ पे क्लिक करके आप कोई भी कलर चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे आप फ़ोटो एडिट करते हैं वैसे ही जो है यहाँ पे सब कुछ आपको करना है। और यहाँ पे जो आप सभी को एक प्लस की बटन मिल जाएगी, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जितने भी टूल्स दिखाई देंगे इसमें जो भी चीज़ें होती हैं, अगर लिखना है तो यहाँ से इमेज सेलेक्ट करनी है तो यहाँ से कुछ भी अगर आपको सेलेक्ट करना है तो यहाँ से जो है आप सभी को और भी कई चीज़ यहाँ पे मिल जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आप सभी को सबसे पहले इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। आधा एक घंटा आप इस एप्लीकेशन को चलाइएगा, इस एप्लीकेशन के साथ समय बिताइएगा, फिर उसके बाद जो है ऑटोमेटिक आपको समझ में आएगा और आप जो है अपने यूट्यूब चैनल के बढ़िया सा लोगो बना सकते हैं। लोगो कंप्लीट होने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो आप सभी को सिंपली क्लिक कर देना है और जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये लोगो जो है आपके मोबाइल के गैलरी में सेव हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं जो है आप सभी को दिखा देता हूँ। चलिए चलते हैं हम फ़ोटोज़ में, यहाँ पे एल्बम सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कि ये लोगो जो है यहाँ पे ये वाला यहाँ पे सेव हो चुका है। तो इस तरीके से जो है आप लोगो सेव कर सकते हैं अपने चैनल के लिए, बनाकर अपने गैलरी में सेव कर सकते हैं। अब चलिए जो है मैं आप सभी को ये बता देता हूँ कि आप अपने यूट्यूब चैनल में इस लोगो को सेट कैसे करेंगे। तो सेट करने के लिए सबसे पहले जो है आप सभी को क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पे आप सभी को तीन डॉट्स दिखाई देंगे, यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप सभी को रिक्वेस्ट टेक्स्ट वेबसाइट के बगल में एक छोटा सा बॉक्स दिखाई देगा, यहाँ पे क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप सभी को लिख देना है यूट्यूब डॉट कॉम। तो चलिए हम लिख देते हैं यूट्यूब डॉट कॉम। तो जैसे ही आप यूट्यूब डॉट कॉम लिखेंगे तो पिछले वीडियो में जो है मैंने आप सभी को ये बताया था कि चैनल कैसे बनाते हैं और उसमें जो है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उस वीडियो को देख लीजिएगा। वहाँ पे जो है मैं आप सभी को जहाँ पे मैं छोड़ के गया था वहीं से जो है मैं ये वीडियो स्टार्ट कर रहा हूँ। और अगले वीडियो में जो है मैं आप सभी को ये बताऊँगा कि आप अपने यूट्यूब चैनल के लिए कवर फ़ोटो कैसे बना सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को लोगो बताना, लोगो बता रहा हूँ कि लोगो कैसे बनाते हैं और कैसे जो है यूट्यूब चैनल में सेट किया जाता है। तो जैसे ही आप यूट्यूब के एप्लीकेशन यूट्यूब जो है अपने क्रोम ब्राउज़र में ओपन करेंगे तो यहाँ पे जो है आप सभी को क्लिक कर देना है, ठीक है। चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक बार चेक कर लीजिएगा कि आपने जो चैनल बनाया है उसी चैनल को सेलेक्ट किया है आपने कि किसी दूसरे को चैनल को सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। तो मैं जो है यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ।
और क्लिक करने के बाद दोस्तों मैं जो है अपना पुराना वाला चैनल पवन यादव बारह जो मैंने चैनल बनाया था उसको जो है मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। और जैसे ही आप सेलेक्ट कर लेंगे अपने चैनल को, बहुत सारे मैंने यहाँ पे चैनल बनाया है, तो सिलेक्ट करने के बाद आपको फिर से जो है आपको इसी लोगो पे क्लिक कर देना है, ठीक है। चलिए हम इसको जूम कर लेते हैं और इस लोगो पे जो है क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे यूट्यूब स्टूडियो बीटा का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद थोड़ी सी इंतज़ार कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे कुछ इस प्रकार से पेज खुल जाएगा। उसके बाद जो है आप सभी को गो it पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आप सभी को सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद क्रिएट स्टूडियो क्लासिक सेलेक्ट करके और यहाँ पे सेव कर देना है। ये सेव की बटन मिल जाएगी, यहाँ पे क्लिक कर देना है। चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। दोस्तों जो भी प्रोसेस मैं आप सभी को बता रहा हूँ सिंपली आपको जो है फॉलो करना है। फिर उसके बाद थोड़ी सा बैक आ जाइए और उसके बाद जो इसको रिफ़्रेश कर लीजिए। रिफ़्रेश करने के लिए जो है आप सभी को यहाँ पे तीन डॉट्स दिखाई देंगे, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे रिफ़्रेश की बटन मिल जाएगी, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। हमने रिफ़्रेश कर दिया। अब चलिए इसी लोगो पे जो है आप सभी को एक बार फिर से क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो आप सभी ने देखा होगा कि यहाँ पे बीटा वाला ऑप्शन आता रहा होगा, क्रिएट स्टूडियो बीटा का। तो यहाँ पे जो है आप सभी को क्रिएट स्टूडियो मिल जाएगा, बस केवल यहाँ पे क्रिएट स्टूडियो इस ऑप्शन पे जो है क्लिक कर देना है। तो जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से पेज खुल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे पेज जैसा कि आप देख रहे हैं खुल चुका है। अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे इस लोगो पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये जहाँ पे पी बना है यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो थोड़ी सी इंतज़ार कर लीजिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार से पेज खुल जाएगा। अब यहाँ पे अपलोड फ़ोटो पे क्लिक कर देना है आप सभी को, ठीक है। अपलोड फ़ोटो पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे जो है आप सभी को फाइल सेलेक्ट कर लेनी है, ठीक है। फाइल्स फाइल सेलेक्ट करने के बाद थोड़ी सी इंतज़ार कर लेना है। फिर उसके बाद जो है आपको यहाँ पे जाना है, यहाँ पे जाएंगे तो दोस्तों यहाँ पे जो है आप सभी को, यहाँ पे आप सभी को फ़ोटोज़ का ऑप्शन मिल जाएगा, ड्राइव का ऑप्शन मिल जाएगा, फाइल मैनेजर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो जिसमें जो है आपने अपना लोगो सेव किया है वहाँ पे जो है आपको उस फोल्डर में जाना है। तो चलिए हम जो है फ़ोटो की मदद से ये फ़ोटोज़ में क्लिक कर देंगे तो बड़े ही आसानी से जो है हम अपने लोगो तक पहुँच सकते हैं। चलिए फ़ोटो पे क्लिक कर देते हैं। फ़ोटो पे क्लिक, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कनवा का ऑप्शन मिल जा रहा है और यहाँ पे मेरा लोगो दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे क्लिक कर देते हैं हम और क्लिक करने के बाद अपना जो भी मैंने लोगो बनाया था ये वाला लोगो, इसको जो है मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। सिलेक्ट कर लिया हमने।
अब आप देख सकते हैं कि ये लोगो जो है आपका कुछ इस प्रकार से दिखाई दे रहा है और उसके बाद जो है यहाँ पे डन का बटन मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों बस केवल इतना ही करना है। इस तरीके से जो है आप अपने चैनल के लिए एक बढ़िया सा यूट्यूब चैनल के लिए लोगो बना सकते हैं और इस तरीके से जो है आप अपने चैनल पे अपना लोगो सेट कर सकते हैं। प्रोसेस थोड़ी लंबी है, लेकिन अगर आप करेंगे तो बड़ी आसानी से अपने यूट्यूब चैनल के लिए लोगो बना भी सकते हैं और अपने चैनल के लिए जो लोगो इस तरीके से अपने लोगों को अपने चैनल पे सेट भी इस तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों यूट्यूब के लिए कर रहे हैं आप इतनी सब चीज़ें तो आप सभी को करना ही पड़ेगा और ये बहुत ही आसान तरीके से मैंने बताया है। और कोई भी दिक्कत होती है तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, उस पर जो है मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, ठीक है। तो दोस्तों अगले वीडियो में जो है मैं आप सभी को ये बताऊंगा कि आप अपने यूट्यूब चैनल के लिए कवर फ़ोटो कैसे बना सकते हैं और, और भी कई वीडियो आप सभी को बनाने वाला हूँ यूट्यूब के ऊपर। तो ये वीडियो केवल इतनी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।